नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बाल विकास से पूछे जाने वाले सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्ज़ाम में आने की संभावनाएँ हैं। तो दोस्तों, मैंने ऐसे प्रश्न लिए हुए हैं और हाँ, मैंने थोड़ा आपके लिए पैटर्न चेंज किया हुआ है। पहले मैं आपको चार ऑप्शंस देता था, लेकिन इसमें क्या होगा, मैं आपको ऑप्शंस नहीं दूंगा, डायरेक्ट क्वेश्चन दूंगा और आपको उसका डायरेक्ट आंसर बताना है। तो ले लीजिए पेन और कॉपी और आप अपने आंसर्स अपनी कॉपी में लिखते जाइएगा और लास्ट में जितने भी आप क्वेश्चन सही किए होंगे उसको मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आप ये वाला जो आप हमें कमेंट में आंसर बताएंगे उससे ये पता चलेगा कि आप कितनी ही ज़्यादा एक्यूरेसी से अपना क्वेश्चन सही कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए सब्सक्राइब। तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि थॉर्नडाइक के अनुसार गणित सीखने में कौन सा नियम प्रयोग होता है। तो आप इसका आंसर सोचिए और अपनी कॉपी में लिख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अभ्यास का नियम। जो थॉर्नडाइक थे उन्होंने अभ्यास का नियम को क्या बताया था कि सीखने का ये सीखने का नियम है, यानी जितना भी अभ्यास आप करोगे उससे क्या होगा, उतनी ज़्यादा लर्निंग होगी या सीखेंगे लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्प्रेंगर के द्वारा व्यक्ति को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो दोस्तों आप अपना सही आंसर लिख लीजिए। तो क्या होगा इसका सही आंसर? स्प्रेंगर के द्वारा व्यक्ति को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो वे है छः वर्ग। तो स्प्रेंगर जो थे उन्होंने व्यक्ति को छः वर्गों में बांटा है। अगला देखते हैं, संवेगात्मक विकास में किस अवस्था में तीव्र परिवर्तन होता है? तो किस अवस्था में तीव्र परिवर्तन होता है? दोस्तों आप ये क्वेश्चन तो पढ़ा ही होगा, कई बार आया है। इसका सही आंसर आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका किशोरावस्था। तो दोस्तों जो किशोरावस्था होती है उसमें क्या होता है, बहुत ही तीव्र विकास होता है या तीव्र परिवर्तन होता है किसमें, संवेगात्मक विकास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आयु में बालक की मानसिक योग्यता का पूर्ण विकास हो जाता है? तो दोस्तों अपना सही आंसर आप मार्क कर लीजिए और बताइए हमें कि कब हो जाता है, लिख लीजिए। ये लगभग की बात होती है कि किस आयु तक लगभग मतलब कि पूर्ण विकास हो जाता है। तो कौन सी आयु होती है वे? वे होती है चौदह वर्ष की आयु। ठीक है, जो चौदह वर्ष की आयु होती है उसमें लगभग मानसिक रूप से बालक का पूर्ण पूर्णतः विकास हो जाता है। अगला देखते हैं, वंशानुगत सिद्धांत के जौन थे जनक, मतलब वंशानुगत सिद्धांत के जनक कौन थे? तो आप अपना सही आंसर लिख लीजिए। तो इसके कौन थे जनक? तो इसके जनक थे ग्रेगर जॉन मेंडल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एडोलसेंस किसकी रचना है? तो एडोलसेंस किसकी रचना है दोस्तों? ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, मैंने ऑप्शंस जान के नहीं लिए थे क्योंकि ऑप्शंस रहते हैं तो आपको कंफ्यूजन और किसी तरीके से गेस करना, तो यहाँ पे आपको एक्यूरेट बताना है। तो यहाँ पे होगा जे एस हॉल, इनों की रचना है एडोलसेंस। नेक्स्ट देखिए, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक हैं, तो कौन है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक? तो अपना सही आंसर आप लिख लीजिए और हमें बताइए कि कौन सा आंसर सही होगा। इसमें सही होगा इवान पी पावलोव। ठीक है, पावलोव लिखा है, पावलोव होगा। तो ये थे कौन? अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्रेल पद्धति की खोज कब हुई? कब हुई, किस सन में हुई ब्रेल, ब्रेल पद्धति की खोज? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये बताइए आप, ये हुई थी 1930 में। ठीक, तो दोस्तों ये थे, आज मैंने इसमें आठ प्रश्न लिए हुए हैं आपके लिए। तो आपने आठ में से जितने भी क्वेश्चन सही किए हों उनको आप तुरंत कमेंट में डाल दीजिए कि आपने इतने अटेम्प्ट किए हैं, क्योंकि ये जो आज का जो टेस्ट है ना, उससे पता चलेगा कि आप कितने एक्यूरेटली एकदम अच्छे से तैयारी कर रहे हो। ऑप्शंस में तो अगर आप गेसिंग मार्क भी लगा लेते हो या कुछ भी, इससे जितने क्वेश्चन हैं इससे ये पता चलेगा ना कि आप कितना परफेक्टली, आप कितना उसमें मंझ चुके हो अपने एग्ज़ाम के लिए। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस मिलते रहें।